Hi friends, स्वागत है आप सबका आपका YouTube channel Technical Somu के नए video में। तो आइए फ्रेंड, हम जानते हैं Dream11 का तीन टिप्स जानेंगे और तीन टिप्स आपको जो आज मैं टिप्स एंड ट्रिक बताने वाला हूं Dream11 टीम के अंदर कैसे काम करता है बिल्कुल 24 घंटा पहले। जी हाँ फ्रेंड, 24 घंटा पहले कोई भी मैच स्टार्ट होने से पहले आप सिर्फ 24 घंटा पता कर सकते हैं कि कौन खिलाड़ी आज के दिन परफॉर्मेंस अच्छा करेगा, कौन सा खिलाड़ी को हम कैप्टन बनाकर, वाइस कैप्टन बनाकर अपने टीम में सेलेक्ट कर कर ऑलराउंडर से, विकेट कीपर से, बॉलर से, बैट्समैन से हम अपने टीम के अंदर क्रिएट कर कर उसका परफॉर्मेंस जान सकते हैं कि Dream11 टीम के अंदर कैसे हम टीम को क्रिएट करें कि उसका परफॉर्मेंस आज के मैच में बहुत ही ज़्यादा अच्छा होने वाला है। तो जी हाँ फ्रेंड, अगर आप ये सब जानना चाहते हैं, आप तो यूट्यूब पे बहुत सारे video देखते हैं फ्रेंड जिसमें बताया जाता है पिच रिपोर्ट, तो बैटिंग पिच, तो ये है, तो वो है, बहुत सारे यूट्यूब पे आपको video मिलेगा। आप उस टीम को देख देख कर उस video को 40 मिनट 50 मिनट का video आप देखते हो, लंबा लंबा video देख देख कर आप उस video को देख देख कर टीम बनाते हो, मगर पता चलता है आपका उनचास उनचालीस रुपया भी वापस नहीं आता है। मगर आज जो मैं तीन ट्रिक आप लोगों को बताने वाला हूँ, तीन tips and trick hidden setting बताने वाला हूँ। Dream11 खुद अपने जितने भी Dream11 के ऑडियंस है, जितने भी Dream11 के ऊपर जो भी ऑडियंस Dream11 का मैच जो भी लगाते हैं, उनको खुद Dream11 गाइडेड करता है और सिखाता है और बताता है रूल कि कैसे आप Dream11 के अंदर आप फर्स्ट प्राइज का विजेता बन सकते हो, सेकंड प्राइज का विजेता बन सकते हो, थर्ड प्राइज का विजेता। बस आपको खुद से Dream11 के अंदर ही एनालिसिस करना है और कहीं भी कोई भी प्लेटफार्म पे जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप Dream11 के अंदर सारा कुछ आपका दिया हुआ है, अगर आप क्रिकेट से खेलते हैं तो क्रिकेट के अंदर, फुटबॉल से खेलते हैं तो फुटबॉल के अंदर, और यहाँ पे देख सकते हैं कबड्डी के अंदर, बास्केटबॉल, यानी हर एक जो भी यहाँ पे Dream11 के अंदर हॉकी, जो भी जितने भी खेल है उस खेल के अंदर आपको सारा Dream11 बताता है, एनालिसिस करता है और आपको टीम को सजेशन देता है। बस आपको ध्यान से समझना होता है, बारीकी से समझना पड़ता है फ्रेंड। वो बारीकी को आप ध्यान से वो चीज़ को समझ नहीं पाते हो, आप बस Dream11 पे जाते हो और धड़ा धड़ा टीम को सेलेक्ट करते हो और टीम को क्रिएट करके उनचास उनचालीस का कॉन्टेक्ट बना लेते हो और मैच से पहले का उम्मीद रहता है कि आज का मैच तो आज हम जीत जाएंगे, और जैसे मैच स्टार्ट होता है तो पता चलता है कि हमारा तो इवनिंग जोन से भी हम बाहर हो गए। तो जी हाँ फ्रेंड, आज का जो video है बहुत ही काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। Video को ध्यान से देखिएगा, मेरी बातों को ध्यान से समझिएगा, आपको YouTube पे ऐसा एक भी video देखने को नहीं मिलने वाला है फ्रेंड। तो जो आज मैं टिप्स एंड ट्रिक और हिडन सेटिंग बताने वाला हूँ बहुत ही जो लास्ट में बताऊंगा वो ट्रिक बहुत ही काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है फ्रेंड। तो वीडियो को बहुत ही ज़रा सा भी स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है फ्रेंड कि अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो जी हाँ फ्रेंड, तो चलिए फ्रेंड हम वीडियो को शुरू कर लेते हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे कलकत्ता और गुजरात के बीच में मैच है। तो चलिए इस मैच में हम क्लिक करते हैं और Dream11 आपको क्या गाइडेड करता है, कैसे बताता है, आपको सारा जानकारी दूंगा। तो देख सकते हैं ये उनचास का कॉन्टैक्ट है और इस कॉन्टैक्ट पे हमने क्लिक कर दिया और देख सकते हैं ये मैच जो है साढ़े तीन बजे है, देख सकते हैं। और यहाँ पे देख सकते हैं ये Dream11 आपको साफ साफ बताता है कि ये पिच जो है बैटिंग है, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। एवरेज स्कोर देख सकते हैं यहाँ पे बता रहा है Dream11 180 का एवरेज स्कोर है, ठीक है। जैसे जैसे आप यहाँ पे थोड़ा सा स्क्रॉल कर ऐसे घसकाएगा तो यहाँ पे देख सकते हैं ग्राउंड भी बता रहा है कोलकाता में होगा। देख सकते हैं कोलकाता में पिच जो है मैच होगा, खेला जाएगा ईडन गार्डन में, यहाँ पे वो भी बताया जा रहा है। और यहाँ पे देख सकते हैं ये जो खिलाड़ी है wicket keeper, batsman, allrounder, bowler, तो यहाँ पे आपको बहुत सारे ऐसे चीज, मतलब यहाँ पे बहुत सारे चीज और यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कैसे आपको देखना है कौन खिलाड़ी आज के मैच में परफॉर्मेंस करेगा, कौन खिलाड़ी आज के मैच में परफॉर्मेंस नहीं करेगा। आपको बहुत सारे चीज़ों को हम आज एनालिसिस यहीं पे करेंगे और आपको डिक्लेयर कर देंगे फ्रेंड कैसे आपको टीम में सेलेक्ट करना है। आप जाते हैं, देख सकते हैं यहाँ पे आप ऑलराउंडर में जाते हैं या बॉलर में देख सकते हैं यहाँ पे हम बॉलर ऑलराउंडर में गए और आप यहाँ पे देख लिए कि सबसे ज़्यादा परसेंटेज किसका है, तो यहाँ पर रसल जी का देख सकते हैं, रसल जी का छियासठ परसेंट आपने इनको सेलेक्ट कर लिया, सुनील नारायण को सेलेक्ट कर लिया, यहाँ से उठाए बानवे परसेंट है हार्दिक पांड्या का, तो हार्दिक पांड्या को सेलेक्ट कर लिया। तो हार्दिक पांड्या को आप एनालिसिस कीजिए, आपका जो Dream11 है आपको टीम यहीं से बताता है, Dream11 खुद गाइडेड करता है और सब चीज़ बताता है। Dream11 के अंदर ही सारा कुछ दिया हुआ है। आप Dream11 के अंदर बारीकी से जब research करना जान जाएंगे तो आप ग्रैंड लीग का नंबर वन विजेता भी एक दिन बन जाएंगे। जब सिर्फ आपको ड्रीम Dream11 के अंदर research करना है, कैसे research करना है। चलिए फ्रेंड हम पहला ट्रिक बताते हैं, पहला टिप्स एंड ट्रिक देख सकते हैं यहाँ पे। ये जो पहला है कि यहाँ पे देख सकते हैं हार्दिक पांड्या है। तो हम हार्दिक पांड्या के बारे में कैसे जानेंगे आज के मैच में हार्दिक पांड्या क्या फ्लॉप होंगे या रन बनाएंगे, इन कैसे ये मैच में चल रहे हैं, क्या परफॉर्मेंस है, कैसे हम हार्दिक पांड्या के बारे में मान लिया जाए फ्रेंड कि हमें हार्दिक पांड्या के बारे में जानना है और ये हार्दिक पांड्या गुजरात के तरफ से खेलते हैं। तो चलिए हम इस खिलाड़ी के बारे में जान लेते हैं कि इस खिलाड़ी के बारे में हमें जानना है तो क्या करना पड़ेगा। सबसे पहले तो देख सकते हैं हम इनके ऊपर क्लिक कर देंगे। देख सकते हैं फ्रेंड जैसे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं हार्दिक पांड्या के यहाँ पे खुल गया और यहाँ पे देख सकते हैं हार्दिक पांड्या के यहाँ पे कुछ क्रेडिट शो हो रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ क्रेडिट शो हो रहा है और ये क्रेडिट देख सकते हैं जो शो हो रहा है फ्रेंड, ये क्रेडिट साढ़े आठ पॉइंट है। और देख सकते हैं यहाँ पे ये ड्रीम टीम में थे, यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं कि ड्रीम टीम में थे, यहाँ भी देख सकते हैं कि ड्रीम टीम में थे साढ़े आठ, देख सकते हैं। ध्यान से देखिएगा, जो मैं बताने वाला हूँ ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लाल रंग का कुछ आपको निशान यहाँ पे दिखाई दे रहा है एरो का। यहाँ पे देख सकते हैं लाल रंग का जो एरो का निशान दिखाई दे रहा है, यहाँ पे साढ़े आठ देख सकते हैं। यहाँ पे ये ड्रीम टीम में थे, देख सकते हैं डीटी लगा हुआ है। और देख सकते हैं यहाँ पे जो हार्दिक पांड्या का जो क्रेडिट पॉइंट था साढ़े आठ है। और यहाँ पे देख सकते हैं हार्दिक पांड्या का क्रेडिट पॉइंट कितना था, नौ था। जब इनका पॉइंट ज़्यादा था उस समय ये मैच को अच्छा से नहीं खेल रहे थे। देख सकते हैं जहां जहां इनका नौ पॉइंट था वहां पे इन्होंने पॉइंट देख सकते हैं कितना रन दिया है, देख सकते हैं। आप इनका स्क्रॉल कीजिएगा नीचे से तो एक भी बार ये नौ, जब इनका नौ पॉइंट था तो एक भी बार ये पॉइंट नहीं दिए। देख सकते हैं बारह पॉइंट, बीस पॉइंट देख सकते हैं, देख सकते हैं। जैसे अब यहाँ पे हम आपको समझा रहे हैं, जैसे कोई बच्चा है, आप जैसे मान लीजिए कि आप जैसे मैट्रिक या इंटर का एग्जाम दे रहे हैं और कोई बच्चा पढ़ता है और एग्जाम देने जाता है, और जो बच्चा मतलब पढ़ा तो है, काफ़ी स्ट्रोंग है, मगर पढ़ने वाला भी कभी-कभी क्या होता है कि फेल हो जाता है। तो उसी तरह जो मतलब जो खिलाड़ी अगर नहीं चलते हैं तो उनका क्या होता है, अच्छा खिलाड़ी तो है, परफॉर्मेंस अच्छा है। पहले हम क्या जाते हैं Dream11 के अंदर जितने भी आप वीडियो देखते हैं तो वो दिखाया जाता है जो पहले बीता हिस्ट्री बताया जाता है। तो हिस्ट्री से Dream11 हिस्ट्री देखकर आप Dream11 के अंदर टीम बनाकर आप नंबर वन रैंक तो कभी नहीं ला सकते हैं। आपको करेंट मालूम करना पड़ेगा, करेंट डिटेल मालूम करना पड़ेगा और करेंट डिटेल के द्वारा ही आप नंबर वन रैंक ला सकते हैं Dream11 के अंदर। तो जी हाँ फ्रेंड, देख सकते हैं ये तो खिलाड़ी हार्दिक पांड्या अच्छा है, हर एक लोग जानते हैं कि हार्दिक पांड्या तो बहुत ही अच्छा ऑलराउंडर से, बॉलिंग से, बैटिंग से, हर एक चीज़ों से ये पॉइंट हमें दे सकते हैं। सबका भरोसा तो इस खिलाड़ी पे है। मगर यहाँ पे देख सकते हैं इनका जब नौ पॉइंट था तो उस समय ये अच्छा नहीं चल रहे थे। मैच तो लगातार खेल रहे थे, लखनऊ के बीच, राजस्थान के बीच, पंजाब के बीच, लखनऊ ये इनका प्रदर्शन जो था देख सकते हैं राजस्थान के बीच, तो मतलब ये पॉइंट यहाँ पे ऐसे नहीं दे रहे थे, ठीक है। देख सकते हैं फ्रेंड कि जो भी यहाँ पे जब इनका क्रेडिट था, और देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे जैसे ही इन्होंने, आप देख सकते हैं फ्रेंड कि जो भी यहाँ पे इनका जो यहाँ पे जो देख सकते हैं, यहाँ पे नीचे में जब आएंगे इनके बारे में जब जानना है तो देख सकते हैं कि जिस समय इन्होंने जिनका जिनका इनका, इनका देख सकते हैं कि जब यहाँ पे देख सकते हैं जब यहाँ पे इनका नौ क्रेडिट था तो यहाँ पे देख सकते हैं पंजाब के बीच इन्होंने कोई पॉइंट नहीं दिया, और यहाँ पे देख सकते हैं कलकत्ता के बीच में भी कोई पॉइंट नहीं दिया, यहाँ पे देख सकते हैं चेन्नई के बीच में भी इन्होंने पॉइंट नहीं दिया। आप यहाँ पे देख सकते हैं क्यों नहीं पॉइंट दिए, आप देख सकते हैं जब इनका नो क्रेडिट था और जैसे इनका क्रेडिट घटा गया घटाया गया, जैसे कोई लड़का एक बार तेज लड़का एग्जाम में फेल कर जाता है तो उसके अंदर एक थॉट हो जाता है कि नहीं हम तो अब फेल हो गए हैं, अब हमें ध्यान देना है और वो किसी का मतलब सुनता नहीं है, सिर्फ वो अपना पढ़ाई पे फोकस करता है और जब वो नेक्स्ट टाइम एग्जाम देता है तो वो लड़का टॉप कर जाता है और नंबर वन फर्स्ट का विजेता बन जाता है। तो उसी तरह जो खिलाड़ी को पॉइंट जैसे ज़्यादा हम उसका मान सम्मान कर देते हैं, क्रेडिट यानी बढ़ जाता है, तो वो खिलाड़ी सोचता है कि अब तो हम तो बहुत अच्छा खेल रहे हैं, हम तो बहुत अच्छा अब कर रहे हैं। तो उसका मतलब तारीफ करने के कारण वो खिलाड़ी, जैसे आप मैच भी खेलते हैं तो मैच में भी बोला जाता है, एंकर लोग बोलते हैं कि नहीं ये तो खिलाड़ी बहुत ही अच्छा है, ये तो पिछले मैच में इतना मारे थे, और क्या होता है कि तुरंत विकेट गिर जाता है, क्योंकि तारीफ जहां जिसका हुआ वहां पे तो काम गड़बड़ हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इनका तो यहाँ पे जो पॉइंट था, जैसे इनका पॉइंट कम हुआ उसी तरह से देख सकते हैं इनका जो प्रोडक्शन था, इनका हर मैच में प्रोडक्शन अच्छा स्टार्ट हो गया। जैसे पाँच पॉइंट घटा, नौ पॉइंट साढ़े आठ क्रेडिट हुआ तो देख सकते हैं छियासठ पॉइंट साढ़े आठ। फिर यहाँ पे देख सकते हैं लखनऊ के बीच अंठानवे पॉइंट, देख सकते हैं यहाँ पे जैसे साढ़े आठ, यहाँ पे देख सकते हैं साढ़े आठ क्रेडिट है तो पचपन पॉइंट, यानी जैसे ये ड्रीम टीम के मुंबई के बीच में भी मेंबर। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि कब पॉइंट घट रहा है, कब पॉइंट बढ़ रहा है। तो ये चीज़ आपको पहले पता करना पड़ेगा कि कौन सा खिलाड़ी का पॉइंट बढ़ रहा है और कौन सा खिलाड़ी का पॉइंट घट रहा है। यानी घट रहा है तो आपको रन मिलेगा और बढ़ रहा है तो आप सोच लीजिए कि आपको उनको से उम्मीद मत रखिए कि वो मैच में चल भी सकते हैं और नहीं भी चल सकते हैं। अगर जहां घट रहा है तो ये जान लीजिए कि वो मैच में अच्छा परफॉर्मेंस करे, क्योंकि उनका मतलब जिसका मतलब रैंक ऊपर रहता है, अगर वो अच्छा परफॉर्मेंस नहीं करेंगे तो उनका क्या होता है, उनका जो है कि डाउन कर दिया जाता है। जब डाउन होता है लोग तो उनको जब झटका लगता है, क्योंकि जब ठोकर लगता है इंसान को तो वो संभलता है। तो उसी तरह जब हमारा क्रेडिट किसी का कम होता है तो संभलता है कि हम कहाँ पे गलती की है, क्या कारण से हमारा ये, हम ये पोस्ट पे थे, इस पोस्ट से हम नीचे आ गए, तो क्या कारण है। तो ये चीज़ सारे चीज़ खिलाड़ी एनालिसिस करते हैं, उसके बाद से अपना खेल को सुधारते हैं। तो उसके बाद क्या होता है फ्रेंड कि पॉइंट हमारा मिलना शुरू हो जाता है। ये तो हमारा पहला लॉजिक था, आप लोग को समझा दिए, समझ में आ गया होगा कि पॉइंट घटता है तो आपको पॉइंट मिलेगा हर एक खिलाड़ी से, आप उनको सेलेक्ट करेंगे तो ज़्यादा उम्मीद रहेगा, और बढ़ेगा पॉइंट तो आप वहाँ पे क्या होंगे कि मिस कर जाएंगे, वहाँ पे आपको पॉइंट मिलने का चांस बहुत ही कम रहेगा। तो जी हाँ, ये तो पहला ट्रिक था। तो चलिए फ्रेंड आपको हम दूसरा भी ट्रिक बता रहे हैं यहाँ पे कि दूसरा ट्रिक क्या है। तो देख सकते हैं फ्रेंड दूसरा ट्रिक यहाँ पे क्या बता रहे हैं कि यहाँ पे आपको देख सकते हैं एवरेज स्कोर तो पता चल जाता है, पिच भी पता चल जाता है कि यहाँ पिच जो है बैटिंग है। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि गलती कर देते हैं कि बैटिंग पिच है और बैटिंग पिच में जाकर क्या करते हैं कि यहाँ से दो गो विकेट कीपर को उठा लेते हैं, तीन ठो यहाँ से चार ठो बैट्समैन को उठा लेते हैं, ऐसे करते हैं और ऐसे ऐसे करके फ्रेंड यहाँ पे और यहाँ पे ऑलराउंडर से उठा लेंगे और ऐसे ऐसे करके ऐसे बना लेंगे और उसके बाद क्या करेंगे कि चलो भाई बैटिंग पिच है और यहाँ पे बॉलर क्या करेंगे कि एक या दो बॉलर को सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे नेक्स्ट कर देंगे, नेक्स्ट कर लेंगे। उसके बाद क्या होगा, जब कैप्टन और वाइस कैप्टन चुनने के बारी आता है तो यहाँ पे भी लोग मिक्स कर जाते हैं। यहाँ पे भी क्या करेंगे कि देख लेंगे कि सबसे ज़्यादा सिलेक्शन किसका है, शुभमन गिल बत्तीस परसेंट। तो भाई बत्तीस परसेंट शुभमन गिल का है तो आप क्या कभी नंबर वन रैंक ला सकते हैं? नहीं ला सकते हैं, क्योंकि आप यहाँ पे शुभमन गिल का यहाँ पे क्रेडिट चेक कर सकते हैं। इनका भी जब क्रेडिट चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं इनका नौ क्रेडिट था और यहाँ पे यहाँ पे इक्यासी देख सकते हैं। तो आप इसी तरह से आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जब इनका क्रेडिट था तो ये पहला जब बढ़ाया गया इनका क्रेडिट तो ये कुछ पॉइंट नहीं दिए हैं। देख सकते हैं कि पहला में कोई पॉइंट नहीं दिए हैं जब इनका क्रेडिट बढ़ा था। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसी तरह से जब इनका क्रेडिट बढ़ा तो ये पॉइंट नहीं दे रहे थे, एक मैच में चल रहे हैं नहीं चल रहे हैं, यहाँ पे देख सकते हैं। तो उसी तरह से फ्रेंड आपको यहाँ पे देख सकते हैं कि क्रेडिट देखकर यहाँ पे देखकर इनको कैप्टन नहीं बनाया, क्योंकि ये हर मैच में नहीं। तो आप यहाँ पे क्या करते हैं कि जो इनका परसेंटेज ज़्यादा है आप बैटिंग से इनको बना लिए, और तो क्या होगा कि ये फ्लॉप, क्योंकि देखेगा लोग कि सबसे ज़्यादा है तो ये क्या हो जाएंगे, फ्लॉप हो जाएंगे। आपको ऐसे नहीं करना है गलती, ठीक है। आप बैटिंग में से बनाना चाहते हैं बैटिंग को बनाइए, तो ऐसे खिलाड़ी को बनाइए जो खिलाड़ी अच्छा है और जिन पे किसी का नज़र नहीं है। जैसे मान सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे लेयर को भी आप बना सकते हैं, लेयर भी अच्छा खिलाड़ी है। यहाँ पे डेविड मिलर को लोग नहीं बना रहे क्योंकि क्योंकि इनका परफॉर्मेंस काफ़ी दिनों से ख़राब चल रहा है, तो आप इनको भी बना सकते हैं। तो आप जैसे ऐसे खिलाड़ी को सिलेक्ट, आप क्या करेंगे, रशीद खान है, इनको भी बना, काफ़ी समय से अच्छा नहीं चल रहा है। तो जो खिलाड़ी अच्छे हैं नहीं चल रहा है, और क्या होता है कि लोग कि बहुत सारे लोग तो बैटिंग में आप तो बना लिए और बॉलर पे ध्यान नहीं, और क्या हुआ कि बॉलर ही अच्छा चल गए। और यहाँ पे देख सकते हैं टी सऊदी को बॉलर को यहाँ पे बनाया गया है जीरो पॉइंट जीरो पाँच परसेंट। तो यहाँ पे कोई ना कोई तो ये उम्मीद रखकर ही बनाया है ना कैप्टन और विजय, क्योंकि हमारे खेल में बाईस खिलाड़ी होते हैं और बाईसों खिलाड़ी कैप्टन और वाइस कैप्टन बनते हैं फ्रेंड। तो जो अगर आप वहाँ पे परसेंटेज सिलेक्शन देखकर बना रहे हैं तो आप कभी नहीं जीतेगा। देख सकते हैं यहाँ पे इनको जीरो पॉइंट जीरो जीरो पाँच जो ये बना है तो ये तो समझिए कि कंपटीशन इनके बीच में तो कम हो गया। देख सकते हैं जब इनको हम बना लिए और यहाँ पे देख सकते हैं सुनील नारायण को यहाँ से बना ले रहे हैं। तो हम जितने भी मैच खेल रहे हैं यहाँ पे हम जितने लोगों के बीच में हैं देख सकते हैं फ्रेंड, तो हमारा क्या होगा कि यहाँ पे जो है हमारा टीम तो बन गया फ्रेंड, क्रिएट हो गया, और हमें पैसा लगा के तो नहीं बना रहे हैं। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे टीम जो है हमारा सिलेक्ट हो गया है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि हम जितने लोगों के बीच क्या किए कि आपने तो बैट्समैन से उठा लिए सारे खिलाड़ी को और बॉलर से कम लिए, तो आप सोच रहे हैं कि चलो यहाँ से बोलो, चलिए आप तो बना लिए, मगर यहाँ पे आप जिनको कम सिलेक्शन था आज वही हो सकता है कैप्टन और वाइस कैप्टन चल सकते हैं। जैसे आप इनका क्रेडिट चेक कर सकते थे, जैसे यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाए, यहाँ पे आपको चेक कर लेना है। जैसे यहाँ पे हम कैप्टन और वाइस कैप्टन के लिए जब सेलेक्ट करिए तो यहाँ पे आपको इनका बहुत ही अच्छे से एनालिसिस कर लीजिए। तो जैसे यहाँ पे भी हम एनालिसिस करेंगे तो ये देख सकते हैं कि ये ड्रीम टीम में थे, अगले मैच में अच्छा प्रदर्शन है। तो यहाँ पे देख सकते हैं इनका क्रेडिट भी साढ़े आठ था और यहाँ पे कुछ मैचों में ये परफॉर्मेंस अच्छा नहीं दे रहे थे, पॉइंट नहीं दे रहे थे, अगले टीम में या अगले मैच में ये चले हैं। तो हो सकता है नेक्स्ट टीम में भी ये अगला मैच में चल सकते हैं। ये काफ़ी इनको आपने यहाँ पे चेक कर लिया और देख सकते हैं फ्रेंड यहाँ पे सुनील नारायण भी देख सकते हैं, इनको भी हम चेक कर लेंगे। तो ये भी देख सकते हैं कुछ अच्छा नहीं प्रदर्शन कर रहे हैं काफ़ी समय से, हो सकता है आज के मैच में कुछ अच्छा प्रदर्शन कर सकते हैं। तो आप ऐसे क्रेडिट यहाँ से चेक कर सकते हैं। और यहाँ पे जैसे फ्रेंड क्या करना है आपको एक चीज़ और बता दे रहे हैं कि आप यहाँ से नेक्स्ट कर लिए और आपका जो ये टीम है बन जाता है, सिलेक्ट हो जाता है। तो यहाँ पे एक फीचर और है, add up add up to backup in your team. तो यहाँ से ऐड कर लेना है बैकअप खिलाड़ी, क्योंकि बैकअप खिलाड़ी आज के डेट में बहुत मैच जिताने में काम कर रहे हैं। मान लीजिए आप तो टीम क्रिएट कर ले रहे हैं और लाइनअप आता है, साढ़े तीन बजे का मैच है और तीन बजे लाइनअप आता है, उस समय आपको ध्यान नहीं रहता है खिलाड़ी चेंज करने के लिए। तो आपका क्या होता है कि जो खिलाड़ी नहीं खेल रहे हैं उनके जगह पे आपको जीरो पॉइंट मिल जाता है और आप Dream11 से बाहर हो जाते हैं। उस समय में अगर आप बैकअप खिलाड़ी को ऐड कर ले रहे हैं, जैसे यहाँ पे B one, B two, B three, B four, चार बैकअप खिलाड़ी ऐड करने का मौका दिया गया है। अगर आप उस समय आपको लाइनअप आने के बाद अगर आप नहीं भी, मतलब आपको याद नहीं है, तो जो खिलाड़ी आपको नहीं खेल रहे हैं और इसमें का बैकअप खिलाड़ी का जो खिलाड़ी खेल रहे हैं, ये खिलाड़ी उनके जगह पे क्या कर देंगे, रिसीव हो जाएंगे और जो खिलाड़ी आपके नहीं खेल रहे हैं उन्हें रिमूव कर दिया जाता है। तो जी हाँ फ्रेंड, बैकअप खिलाड़ी भी आप ऐसे बना सकते हैं, ले सकते हैं। जैसे आप ऐसे बैकअप खिलाड़ी ऐड कर लेंगे तो इससे आप और यहाँ से सेव कर लेंगे तो आपका यहाँ पे बैकअप खिलाड़ी सेव हो जाएगा। देख सकते हैं फ्रेंड, यहाँ पे कुछ इस तरह से बैकअप खिलाड़ी यहाँ पे हमारा सेव हो गए हैं। देख सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमने चार बैकअप खिलाड़ी को भी ऐड कर लिया अपने टीम के अंदर। तो यहाँ पे क्या होगा, ये आपका दूसरा फार्मूला था जीतने का। और यहाँ से आप थोड़ा सा और भी एनालिसिस कर सकते हैं Dream11 के अंदर। क्या एनालिसिस कर सकते हैं फ्रेंड, जैसे हम यहाँ पे आपका मैच है कलकत्ता गुजरात के बीच, आपने टीम क्रिएट कर लिया, वहां से सारे खिलाड़ी को एनालिसिस कर लिया। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड कि यहाँ पे दो न्यू अपडेट चल रहा है। देख सकते हैं Guru team available for this match, और यहाँ पे देख सकते हैं backup available for this match. तो हमने बैकअप खिलाड़ी के बारे में बता दिया। यहाँ पे ट्राई न्यू पे गुरु टीम के बारे में, तो यहाँ पे गुरु टीम पे आएंगे तो यहाँ मेगा लिंक का टीम है, हेड टू हेड टीम है, स्मॉल लिंक है। और यहाँ पे देख सकते हैं कि ये जो एक्सपोर्ट करा है, यहाँ पे देख सकते हैं गाइडेड Dream11 आपको गाइडेड कर रहा है और यहाँ पे जो टीम बनाया गया है एक्सपोर्ट, यहाँ पे एक पॉइंट छः लाख टीम ऐसे बना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कौन सा खिलाड़ी को कैसे कैसे लिया गया है और कैसे कैसे टीम बना। तो यहाँ पे देख सकते हैं हार्दिक पांड्या और रशीद खान को वाइस कैप्टन बनाया गया है और ये जो है बाइलेंसेड, यहाँ पे लिखा गया है कि ये बाइलेंसेड है। यहाँ पे अगर बाइलेंस टीम को जो है बाइलेंसेड बनाया गया है और यहाँ पे इतने लोग इनको सेलेक्ट किए हैं, कुछ ऐसे देख सकते हैं टीम है। तो आप यहाँ से भी ऐसे देखकर एनालिसिस कर कर अपना टीम क्रिएट कर सकते हैं और यहाँ से भी आप चेंज, थोड़ा सा आपको नॉलेज हो जाएगा, यहाँ से आप दिमाग लेकर और अपना टीम कुछ हटकर कुछ हटकर बना सकते हैं। और या हेड टू हेड खेलते हैं तो हेड टू हेड का भी यहाँ से टीम आपको देखने को मिल जाएगा, स्मॉल लीग का भी यहाँ से आपको टीम मिल जाएगा और आप कुछ हटकर टीम बना सकते हैं। इस सब टीमों से कुछ हटकर आप बना सकते हैं। तो हम जैसे मेगा लीग का टीम बनाना है तो हम सारा डिटेल यहाँ से पता कर लिए। तो आपको यहाँ पे देख लेना है फ्रेंड कि यहाँ पे कौन है। तो यहाँ पे सेफ देख सकते हैं, यहाँ पे दिखाएगा ये सेफ टीम है, जोन सराय और शुभमन गिल को जो बनाया गया है सेफ टीम। तो सेफ टीम में से आप उठा सकते हैं यहाँ पे लोडा और देख सकते हैं यहाँ पे ये दोनों सेफ टीम है। यहाँ पे देख सकते हैं संतावन पॉइंट छः के है, यहाँ पे देख सकते हैं चौदह पॉइंट पाँच के है। तो यहाँ पे सेफ टीम को आप देख लीजिए कि सेफ टीम में कैसे बनाया गया है। तो यहाँ से एक दो खिलाड़ी को देख सकते हैं, ये खिलाड़ी कुछ नया है, चेंज है, यहाँ पे चेंज है। तो यहाँ पे आप एनालिसिस करके एक दो खिलाड़ी, तीन चार खिलाड़ी को चेंज कर लेंगे तो आपका कुछ टीम जो है अलग हट कर बन जाएगा। हर एक खिलाड़ी के मतलब हर एक जितने भी टीम बने होंगे Dream11 के, तो उनसे हट कर टीम बनेगा। तो आपका जैसे अगर कैप्टन और वाइस कैप्टन चल गया फ्रेंड, तो आप नंबर वन का विजेता हो जाएंगे। तो जी हाँ फ्रेंड, हम वीडियो में यही छोटी सी जानकारी देते हैं, यही तीन टिप्स एंड ट्रिक्स के बारे में बता रहे थे फ्रेंड। तो वीडियो अगर आपको अच्छे लगे हो तो वीडियो समझ में आया हो फ्रेंड, तो वीडियो को लाइक और चैनल पे पहली बार है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए बाय बाय।